गुड मॉर्निंग बच्चों, एक बार पुनः आप सभी बच्चों का स्वागत है। बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं ज्योग्राफी बुक का चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम है विनिर्माण उद्योग। इससे पहले आपने एक वीडियो और देखी थी जिसमें हमने उद्योगों के बारे में या उद्योग की वीडियो भी आपको दिखाई गई थी। आज हम इसका करने जा रहे हैं सेकंड पार्ट। बच्चों, पिछले जो वीडियो था उसमें हमने क्लासिफिकेशन ऑफ industries के बारे में पढ़ा था, उद्योगों का वर्गीकरण पढ़ा था, जिसमें रॉ मटेरियल के बेस पे main role, capital investment, ownership और उनके वेट के अकॉर्डिंग हमने क्लासीफाई किया था अलग-अलग उद्योगों को अलग-अलग प्रकार में। आज हम उन उद्योगों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे जो भारत में सबसे ज़्यादा जो है प्रचलित है। जैसे हम कह सकते हैं रॉ मटेरियल के बेस पे हम देखेंगे कि उसमें हमारे पास सूती वस्त्र उद्योग है, मिनरल बेस में देखेंगे आयरन एंड स्मेल्टिंग उद्योग है, फिर और बहुत सारे हमारे पास उद्योग जो भारत में प्रचलित हैं उनके बारे में हम डिटेल से इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो बच्चों, जो सबसे पहले इंडस्ट्री है वो है कृषि आधारित उद्योग में वस्त्र उद्योग। वस्त्र जो है वो कृषि के ऊपर उद्योग निर्मित होता है क्योंकि जो कपास है वो कृषि से आता है। तो बच्चों, जो ये वस्त्र उद्योग है यह जो है हमारी इंडियन इकोनॉमी में बहुत मेन रोल प्ले करता है, क्योंकि जो इसकी जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है 14% जो है ये इंडस्ट्री का प्रोडक्शन जो देता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, 35 मिलियन पर्सन्स डायरेक्टली इसमें जो है एम्प्लॉयमेंट मिलती है इतने लोगों को, जो कि एग्रीकल्चर के बाद सेकंड लार्जेस्ट है। इससे हमें फॉरेन एक्सचेंज भी मिलती है, फॉरेन करेंसी मिलती है 24.6%, और टोटल हमारी जीडीपी में ये 4% जो है वो कंट्रीब्यूट करता है। इसके साथ साथ बच्चों देखते हैं हम कैसे वस्त्र बनते हैं। तो सबसे पहले जो है रेशे का उत्पादन होता है, फिर उसके बाद इसकी धुनाई कताई की जाती है, फिर बुनाई की जाती है, रंगाई और परिष्करण करने के बाद जो है वस्त्र निर्माण होता है। यह प्रोसेस होती है वस्त्र को बनाने की। बच्चों, नेक्स्ट जो कृषि आधारित उद्योग है वो है सूती वस्त्र उद्योग। तो बच्चों, आरंभ में जो है प्राचीन काल में जो सूती वस्त्र है वो हाथ से बनाया जाता था, हथकरघे से बनाया जाता था। लेकिन एटीन सेंचुरी में जो है पावर लूम के आने से जो है इसमें जो है बहुत ज़्यादा चेंजेस आए, तो हमारा जो हाथ से बना हुआ कपड़ा था उसकी जो है डिमांड जो है बहुत ज़्यादा गिर गई। लेकिन 30 नवंबर 2011 में जो है हमारे इंडिया में 1946 cotton and human made fibre textile mill जो है वो स्थापित हुई, और जो कि अब जिनकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और इसमें से जो है 80% जो है वो प्राइवेट सेक्टर में है और कुछ ही हैं जो जो पब्लिक सेक्टर में जो है वो यार्न को, कपड़े को जो है वो बना रही हैं। अब अगर हम इसका एरिया देखेंगे तो एरिया वाइज जो है इसकी जो मुख्य बेल्ट है वो महाराष्ट्र और गुजरात में ही केंद्रित है सूती वस्त्र उद्योग की। लेकिन धीरे धीरे अब ये सभी क्षेत्रों में जो है फैल रही है। महाराष्ट्र और गुजरात में होने का मुख्य कारण यह है कि वहाँ का क्लाइमेट, वहाँ का जो रॉ कॉटन एरिया है, वहाँ की लेबर और वहाँ के जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट फैसिलिटी है, जिसके कारण यहाँ पर सभी अधिक ज़्यादा सबसे अधिक सूती वस्त्र उद्योग स्थापित है। इतना ही नहीं बच्चों, हम जो है सूती वस्त्र उद्योग के में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जो हमारा यार्न है, जो हमारा धागा है, वो हम मैक्सिमम जापान को जो है वो एक्सपोर्ट करते हैं। जापान हमारा सबसे बड़ा इंपोर्टर है, मतलब हमसे खरीदता है यार्न को, धागे को। इसके अलावा हमारा धागा जो है वो USA, UK, Russia, France, East European country, Nepal, Singapore, Sri Lanka and Africa countries को भी जाता है। तो हमारा जो यार्न है यह वर्ल्ड में जो है अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। जो बच्चों नेक्स्ट कृषि आधारित उद्योग है वो है जूट उद्योग, यानी कि पटसन उद्योग। और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि इंडिया जो है वो largest producer of raw jute है आफ्टर बांग्लादेश, मतलब कि पूरी विश्व में भारत का दूसरा स्थान है जूट को प्रोड्यूस करने में। इंडिया में जो है 19 जो है टू ट्वेंटी टेन इलेवन में जो है 80 जूट मिल्स थी, जो अब और भी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है और जो कि मुख्यतः कंसंट्रेटेड थी West Bengal. West Bengal is the largest producer of jute textile industry. यहाँ से सबसे ज़्यादा जूट जो है वो बन के आता है। यहाँ पर हुगली रिवर के किनारे जो है 98 किलोमीटर, मतलब एक हुगली रिवर है वेस्ट बंगाल में बहती है, इसके 98 किलोमीटर में लंबाई में और चौड़ाई में 3 किलोमीटर के एरिया में जो है जूट की टेक्सटाइल industries जो है वो लगी हुई है। यहाँ पर बच्चों क्यों सबसे ज़्यादा जूट मिल्स लगी हुई हैं, उसके बहुत सारे कारण हैं। जैसे कि यहाँ पर जो है वाटर ट्रांसपोर्ट है, पानी इजीली अवेलेबल है, गुड नेटवर्क ऑफ रेलवे है, रोडवेज है, वाटरवेज है, और यहाँ पर जो है कोलकाता पोर्ट है जिसके द्वारा जो है यहाँ से जूट जो है दूसरे कंट्रीज़ में जो है एक्सपोर्ट भी कर दिया जाता है। सो बच्चों वेस्ट बंगाल के साथ साथ बिहार, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश से जो है आसानी से लेबर यहाँ पर मिल जाती है, इसलिए जूट की सबसे ज़्यादा पैदावार वेस्ट बंगाल में होती है। बच्चों नेक्स्ट है हमारे पास शुगर इंडस्ट्री, चीनी उद्योग। तो भारत का जो है चीनी उद्योग वो दूसरे नंबर पे है वर्ल्ड में, लेकिन पहले नंबर पर यह स्थान रखता है गुड़ और खंडसारी में। इसका जो रॉ मटेरियल होता है वो बहुत बल्कि होता है और ये जो मुख्यतः चीनी उद्योग है यह रॉ मटेरियल के नज़दीक ही लगता है, यानी कि गन्ना इसका रॉ मटेरियल है वहीं पर ही यह लगता है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन में जो है इसके जो है सुक्रोज कंटेंट वो लूज हो जाता है, इसका रस जो है वो कमज़ोर पड़ जाता है। और ये मुख्यतः भारत में हर जगह फैली हुई है शुगर इंडस्ट्री। अगर हम देखें तो ये उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात, पंजाब, हरियाणा एंड मध्य प्रदेश में इस जूट मिल जो है शुगर इंडस्ट्री स्थापित है। इसके साथ साथ अब जो रिसेंट में जो देखने को आया वो ये पहले सबसे ज़्यादा हमारे पास शुगर इंडस्ट्री नॉर्थ इंडिया में होती थी, अब ये शुगर इंडस्ट्री जो शिफ्ट होकर साउथ इंडिया में आ गई है। साउथ इंडिया में शुगर इंडस्ट्री जो है बहुत ज़्यादा इसकी प्रोडक्शन हो रही है, उसके जो है मुख्य कारण हैं। बच्चों, जो मुख्यतः शुगर इंडस्ट्री है नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया में शिफ्ट होने के निम्नलिखित कारण है। सबसे पहला तो है क्लाइमेट। जो साउथ इंडिया का क्लाइमेट है वो मॉडरेट क्लाइमेट है, जिसके कारण की जो है गन्ना जो है वो लंबा चलता है और इसको कोई हानि नहीं पहुँचती है। सेकंड है हाई सुक्रोज कंटेंट। जो साउथ इंडिया का गन्ना है उसमें मिठास जो है बहुत अधिक होती है, जिसके कारण की अधिक शुगर बनती है। और लॉन्ग क्रशिंग पीरियड, मतलब कि जो नॉर्थ इंडिया में हमारे पास क्रशिंग पीरियड होता है, गन्ने से रस निकालने का पीरियड होता है सिर्फ थ्री टू फोर मंथ्स होता है, लेकिन साउथ इंडिया में सात से लेकर आठ मंथ तक जो है क्रशिंग पीरियड चलता है। और लास्ट है बेटर मैनेजमेंट। जो साउथ इंडिया की जो मिल्स हैं, शुगर मिल्स हैं, वो बेटर हैं और न्यूली हैं, हाईली ऑटोमेटिक हैं, जिसके कारण कि उनकी प्रोडक्शन जो है वो हाई है नॉर्थ इंडिया की मिल्स के कंपैरिजन। नेक्स्ट है बच्चों खनिज आधारित उद्योग, जिसमें कि है आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री। तो बच्चों जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है वो भारत के जो है आधारभूत उद्योग है हैवी, मीडियम और लाइट इंडस्ट्री के। जो ये उद्योग है इन सब में जो है मशीनरी जो है वो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री से ही जाती है। आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री का जो प्रोडक्ट है वो engineering goods, construction material, defence, medical, scientific equipment and variety of consumer goods में जो है वो यूज़ होता है। और आयरन एंड स्टील बनाने के लिए जो है इनकी रेशो जो होती है आयरन और कोकिंग कोल एंड लाइमस्टोन की जो रेशो है फोर, टू और वन की रेशो में मिलाया जाता है, जिससे कि आयरन एंड स्टील बनते हैं। और जो है आयरन एंड स्टील जो है आइडली लोकेटेड हैं अपने रॉ मटेरियल के पास और जहाँ पर कि रेलवे और ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी बहुत अच्छी हो। बच्चों इस बार ग्राफ की मदद से हम देखेंगे कि जो है जो भारत और चाइना में जो है ये इंडिया का कलर है और ये चाइना का कलर है। लगभग 1950 के करीब भारत और चाइना ने एक साथ आयरन एंड स्टील उत्पादन करने का कार्य आरंभ किया, लेकिन अब हम लेटेस्ट अगर आंकड़ों की बात करेंगे तो चाइना जो है हमसे बहुत आगे निकल चुका है आयरन एंड स्टील को प्रोड्यूस करने में। तो भारत को जो है अपने आयरन एंड स्टील में की गुणवत्ता को सुधारने का भी बहुत ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा। जो दूसरा खनिज आधारित उद्योग है वह है एल्युमिनियम प्रगलन। तो एल्युमिनियम जो है वो सेकंड लार्जेस्ट जो है वो हमारे पास मेट्रोलॉजिकल इंडस्ट्री है आयरन एंड स्टील के बाद। ये क्योंकि जंग अवरोधी होती है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट होती है, लचीलापन है इसमें और इसमें ताकत बहुत ज़्यादा होती है अगर इसमें अन्य मिनरल हम मिक्स करते हैं तो। यह मुख्यतः एयरक्राफ्ट को बनाने के लिए, यूटेंसिल बनाने के लिए और वायर्स बनाने के काम में आती है। इंडिया में जो है आयरन एल्युमिनियम स्मेल्टिंग के जो प्लांट हैं उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, केरला, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में स्थित हैं। एल्युमिनियम स्मेल्टिंग के लिए जो रॉ मटेरियल होता है वो है बॉक्साइट। बॉक्साइट जो है इसमें मेनली जो है यूज़ किया जाता है और इस उद्योग के लिए रेगुलर सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और बेटर ट्रांसपोर्ट जो है वो बहुत उपयुक्त होते हैं। नेक्स्ट है बच्चों रसायन उद्योग। तो रसायन उद्योग जो है वो तेज़ी से फैल रहा है और तेज़ी से विकसित हो रहा है। जो हमारी कुल जीडीपी है उसमें तीन परसेंट जो है इसका हिस्सा है और एशिया में जो है थर्ड लार्जेस्ट इसने अपना स्थान लिया और विश्व में जो है बारहवां इसका स्थान है केमिकल industries का। इसमें स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल कई तरह की industries आती हैं और यह जो उत्पादन कर रहा है ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, ये दोनों सेक्टर में बहुत ही तेज विकास इस समय हो रहा है। नेक्स्ट है बच्चों उर्वरक उद्योग। उर्वरक उद्योग वहाँ पर लगते हैं जहाँ पर कि उसका जो है raw material nitrogen fertiliser, phosphatic fertiliser, ammonia phosphate जो है यानी डीएपी जहाँ आसानी से मिलता है। यह कॉम्बिनेशन है नाइट्रोजन एन, फास्फोरस पी और पोटाश के का। बच्चों जो पहले नाइट्रोजन और फॉस्फेट है ये तो भारत में इजीली अवेलेबल है, लेकिन जो तीसरा है पोटाश यह भारत में नहीं मिलता है या इसे हमें बाहर दूसरे कंट्री से एक्सपोर्ट करना पड़ता है। भारत में जो है 57 फर्टिलाइज़र यूनिट जो है मैन्युफैक्चरिंग नाइट्रोजन और नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र की है, 29 यूनिट यूरिया की है और 9 जो है वो अमोनियम सल्फेट को जो है वो प्रोड्यूस कर रही हैं। और भारत में हम देखते हैं कि जो 10 जो मुख्य हमारे फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री है वो पब्लिक सेक्टर में है, जो कि हजीरा इन गुजरात में फर्टिलाइज़र कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सहयोग से चल रही हैं और जो एक ही है जो हमारे पास कोऑपरेटिव सेक्टर में है। ग्रीन रेवोल्यूशन की डेवलपमेंट के बाद जो है बच्चों फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ी है और लगभग आधी फर्टिलाइज़र जो है इंडस्ट्री जो है वो मुख्यतः कंसंट्रेटेड थी गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पंजाब और केरला में। लेकिन अब क्योंकि इसकी डिमांड पूरे भारत में हर जगह फसलों का उत्पादन होता है तो यह अब जो है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र, आसाम, वेस्ट बंगाल, गोवा, दिल्ली, मध्य प्रदेश और कर्नाटक आदि सभी राज्यों में इसकी प्रोडक्शन हो रही है।
नेक्स्ट है बच्चों सीमेंट उद्योग। तो बच्चों सीमेंट उद्योग जो है कोई भी निर्माण कार्य करना हो, चाहे हमने घर बनाना है, चाहे हमने फैक्ट्री बनानी है, ब्रिज, रोड, एयरपोर्ट, डैम, इन सब में जो है सीमेंट उद्योग जो है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और इसका जो रॉ मटेरियल होता है और फिनिश गुड होता है, ये हैवी और बल्कि होता है, भारी होता है। कोल एंड इलेक्ट्रिक पावर इसको जो है वो ज़रूरी चाहिए होती है और साथ में ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी, जैसे कि हम अब हिमाचल में भी देखते हैं, बिलासपुर में भी हमारे पास सीमेंट का प्लांट है। तो जो पहला सीमेंट का प्लांट है वो चेन्नई में 1904 में जो है वो लगा था। इसके साथ साथ जो हमारी बेस्ट क्वालिटी का जो हम सीमेंट है वो हम ट्रांसपोर्ट करते हैं ईस्ट एशिया कंट्री को, मिडल ईस्ट को, अफ्रीका को, साउथ एशिया और इसके साथ साथ बहुत सारी कंट्रीज़ में हमारे सीमेंट की जो है डिमांड है अपनी बेस्ट क्वालिटी के कारण। नेक्स्ट है बच्चों ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री यानी कि परिवहन उद्योग। इसमें जो है जो सामान और यात्री है उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए फास्ट मूवमेंट के लिए इसने बहुत मेन रोल प्ले किया है, जिसमें हमारे पास truck, buses, car, motorcycle, scooter, three wheeler, multi utility vehicle जो है वो इंक्लूड होते हैं। और बच्चों लिबरलाइजेशन के कारण जो है वो पैसेंजर कार्स हो गई या टू व्हीलर हो गया, थ्री व्हीलर हो गया, इनकी वर्ल्ड में जो है बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ी है। बच्चों लास्ट पंद्रह सालों में जो है इसने बहुत ज़्यादा इस इंडस्ट्री ने जंप किया है, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट इसमें हुई है और इसमें जो है हमें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज़्यादा मिली है और ये बहुत सारे जो है लोगों को रोज़गार देने में भी सक्षम हुई है ये इंडस्ट्री। ये इंडस्ट्री जो है मुख्यतः वो लोकेटेड है दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद, जमशेदपुर और बेंगलुरु के आसपास वाले रीजन में। जो बच्चों लास्ट हमारे पास इंडस्ट्री है वो है information technology and electronic industry. तो बच्चों जो है इसमें जो है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में हमारे पास जो प्रोडक्ट्स आते हैं वो कौन कौन से हैं, जैसे टेलीविज़न हो गया, टेलीफोन हो गया, सेलुलर टेलीकॉम हो गया, पेजर हो गया, telephone exchange, radar, computer and many equipment which is related with the electronic industry. Bangalore जो है हमारे, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल ऑफ इंडिया, इसे आपने याद रखना है। इसके अलावा जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है वो लोकेटेड है मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, चेन्नई, कोलकाता एंड लखनऊ, कोयम्बटूर आदि एरियाज में ये लोकेटेड है। इसके साथ साथ सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स जो हैं वो लोकेटेड हैं सभी स्टेटों में। कुल मिलाकर 46 से भी अधिक हमारे पास सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क हैं, जहां पर कि दोनों हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो है चीज़ें बनाई जाती हैं। इस इंडस्ट्री से बच्चों हमें बहुत ज़्यादा लेवल पे जो है फॉरेन एक्सचेंज अर्न हुई है, वो हुई है बिजनेस प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग के कारण, ताकि हमने अपने प्रोडक्ट्स को जो है बहुत आउटसोर्स किया है। और इसमें जो है ग्रोथ जो है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों तरह की जो है वो निश्चित की गई है। धन्यवाद।